Friend, this is Manish, welcome to Sir classes. Subscribe करें Sir classes को, प्रेस करें बेल आइकन को ताकि सही समय पर आपको वीडियो मिल सके। आज की इस वीडियो में बात कर रहा हूँ introduction of English pedagogy. Pedagogy important role play करता है, अ, टीचिंग एग्जामिनेशन में और टीचर्स बनने के लिए। आपको एक अच्छा स्किल टेक्निक जो होती है सिखाती है, अ, Pedagogy. अगर आपको अच्छा टीचर्स बनना है तो आपके पास जो नॉलेज है उस नॉलेज को कैसे डिलीवर करना है, किस टेक्निक के साथ, किस स्टाइल के साथ आप अपने बच्चों को कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट प्रोवाइड कर सकते हो, ये आपको Pedagogy ही सिखाती है। तो Pedagogy, अ, जानने के लिए आप मेरे चैनल को साथ और अपना वीडियो को, अ, अंत तक देखना होगा, ठीक है। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिए, ठीक है। तो वीडियो को बिना डिले किए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? I hope, मैं आशा करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे से होंगे, पॉजिटिवली और थिंकिंग के साथ आप आगे बढ़ रहे होंगे और पढ़ाई कर रहे होंगे। क्योंकि ये जो आज का वीडियो होने जा रहा है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है उन सारे स्टूडेंट्स के लिए जो Pedagogy को लेकर काफ़ी परेशान रहते हैं कि Pedagogy क्या होती है और उसमें हमें क्या करना चाहिए। तो pedagogy is important part of, uh, teaching examinations. तो आप ये कह सकते हो कि CTET हो या KVS हो, तो Pedagogy में यही चीज़ें हम लोग को पढ़ना होती है कि how to teach या how to enhance, uh, teaching style. तो ये सारे चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे इस पॉइंट में कि कैसे एक teachers as a teacher, as a trainer, as a मतलब B.Ed करने वाले जो स्टूडेंट्स होते हैं, B.Ed स्टूडेंट्स, वो कैसे, uh, इस चीज़ों को ग्रैप्स करें, और मेथड को, टेक्निक को सीखें। Pedagogy में हम लोग यही सारे चीज़ें देखते हैं, टेक्निक को देखते हैं, स्टाइल को देखते हैं, सारे चीज़ों को। मतलब ऐसा नहीं है कि नॉलेज नहीं होता है किसी भी बंदे में, किसी भी टीचर्स में, लेकिन उस नॉलेज को कैसे वो, अ, मतलब, अ, अ, किसी के सामने उसको डिलीवर्ड करे, परोसे, ये सारे चीज़ें, ये सारे पॉइंट को इसमें हम डिस्कस करेंगे आज, है ना। तो इसमें चीज़ों को आप, आपको हेल्प, ये जो आज हम बात करेंगे introduction of pedagogy of English. Pedagogy, pedagogy जो, अ, English की मैं बात करता हूँ तो English टीचर्स, English फैसिलेटर, जो टीचर्स जो होते हैं वो एज अ फैसिलेटर की तरह वर्क करते हैं, वो कैसे बच्चों को हेल्प करें ये सारे चीज़ों को डेवलप करने में, उनकी स्टाइल क्या होनी चाहिए जिससे अपने टीचिंग स्टाइल को, अपने टीचिंग जो मतलब, अ, टेक्निक है उसको और कैसे ग-, अ, चीज़ों से बच्चों को और ज़्यादा इन्हेंस कर सकते हैं, है ना। ये सारे चीज़ों को इसमें हमने डिस्कस करेंगे आज, ठीक है। तो आप मेरे वीडियो के साथ बने रहो और, अ, इस Pedagogy सेक्शन को पूरा, अ, आप देख लेना ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आए, ठीक है। तो देखते हैं वन बाय वन हम लोग इसको डिस्कस करते हैं। पहला देखते हैं इंट्रोडक्शन, कुछ ब्रीफली हम लोग देखते हैं, ठीक है, कि the Course of the teaching of English is basically an attempt to enhance the teachers. तो ये Pedagogy जो होता है कि enhance the teaching style of teachers, okay, understanding of learner, the learning process, nature and nature and structure of English and second language. आपको पता है कि English हमारा सेकेंड लैंग्वेज है और सेकेंड लैंग्वेज है तो बच्चे इसमें क्या करते हैं ना कि जो फर्स्ट लैंग्वेज में जितने इंटरेस्ट से पढ़ते हैं ना उस इंटरेस्ट से सेकेंड लैंग्वेज में नहीं पढ़ते हैं। तो उस इंटरेस्ट को बच्चों लर्नर में क्या करना है, डेवलप करनी है, उसको इंकरेजमेंट करनी है ताकि चीज़ों को और अच्छे से समझ पाए, ठीक है। The course of focus different theory about the nature of language, how language are learned, implying different way of teaching language. तो हम लोग डिफरेंट डिफरेंट तरीकों से, डिफरेंट डिफरेंट मेथड टेक्निक से हम लोग क्या करते हैं, बच्चों को, लर्नर्स को, स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं। टीचर्स जो होते हैं काफ़ी बखूबी समझते हैं लर्नर, यानी जो लैंग्वेज टीचर्स होते हैं, English लैंग्वेज टीचर्स होते हैं, वो ज़्यादा कौन सा टेक्निक का कहाँ पर कौन से स्किल का यूज करनी है, तो वो टीचर्स जो होते हैं काफ़ी मतलब अच्छे से समझते हैं सारी चीज़ों को। और हमारे पास जो जो भी टेक्निक होती है, जो स्किल्स होती है लैंग्वेज सीखने की, वो चार होती है। There are four skills of language teaching. First होता है स्पीकिंग, लिसनिंग, रीडिंग और राइटिंग। ये चारों स्किल के बारे में हम लोगों ने इस वीडियो बना रखा है, आप मेरे प्लेलिस्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाके देख सकते हो। उसके बाद आ, पहला जो होता है कि insight about the language learner not only a cognitive intent but as a social being. हमारी जो सोसाइटी है, हमारा जो मदर टंग होता है, वो दूसरे language, second language, third language को सीखने में क्या करता है, हेल्पफुल होता है। तो हम लोग जो होता है इनिशियल स्टेज में बच्चों को प्रायोरिटी देते हैं अपने मदर टंग को इन्हेंस करने के लिए, उसे सीखने के लिए, उन्हें अच्छा करने के लिए। फिर उसके बाद जो होता है उस सेकेंड लैंग्वेज में वो हेल्पफुल हो जाती है, ठीक है। आप देखोगे सेकेंड लैंग्वेज कहीं कहीं इजी वे में ग्रैप्स कर लिया जाता है, जैसे आप साउथ इंडियन चले जाओ, है ना, वो डिपेंड करता है आपका ज्योग्राफिकल कंडीशन, सोसाइटिकल कंडीशंस पर डिपेंड करता है, ठीक है, आपकी सोसाइटी कैसी है, सारे चीज़ों पर। Critical reflect over the classroom, inspire innovative. बच्चों को अगर सेकेंड लैंग्वेज सीखने में प्रॉब्लम तो उसको इंटरेस्टिंग के साथ क्या करनी है, अपने टेक्निक से, अपनी स्टाइल के साथ बतानी है, story telling method and writing method, discussing method, cross questioning method. Class में बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना है, आ, मतलब इंटरेक्ट करवाना है, डिबेट करवानी है, चीज़ों को समझाना है, उन्हें हेल्प करना है। बहुत सारे लैंग्वेज, बहुत सारे वर्ड्स में जो होते हैं, जो सेकंड लैंग्वेज की English की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पर वोकेबलरी की लैक देखा जाता है, लैकनेस ऑफ वोकेबलरी। तो ये सारे चीज़ों को मतलब उन्हें क्रिटिसाइज नहीं करनी है, उन्हें सपोर्ट करना है। सपोर्ट कहने का मतलब जो भी सेंटेंस को कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं तो उस सेंटेंस को अपने वर्ड को इनबिल्ट करके उसको कंप्लीट करवाना है चीज़ों को, ठीक है। तो ये सारे चीज़ें Pedagogy में बताया जाता है कि कौन सा सब्जेक्ट को आ, आप कैसे पढ़ाना है, है ना। तो Pedagogy में हम लोग ये भी देखेंगे कि English की जनरली हम जो बात कर रहे हैं इसमें हम लोग ग्रामेटिकल मेथड देखेंगे, है ना, कम ट्रांसलेशन मेथड देखेंगे, है ना, फिर हम लोग देखेंगे prose, how to write prose writing, फिर देखेंगे हम लोग पोएट्री राइटिंग देखेंगे, एसे राइटिंग देखेंगे। सा-, सारे चीज़ों को मैं एक नेक्स्ट जो वीडियो लेके आऊँगा उस सारे में हम डिस्कस करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो Pedagogy मेनली यही फोकस करती है कि बच्चों के सामने आप कितने अच्छे से अपने नॉलेज को, टीचर एक नॉलेज को डिलीवर कर रहा है, समझा पा रहा है। आपके पास बहुत सारा नॉलेज है लेकिन आप उस सही से डिलीवर नहीं कर पाओगे ना, तो वो पढ़ाना मतलब बेकार हो जाएगी। तो Pedagogy हमें ये सिखाता है कि वो टेक्निक को यूज करना है जिससे ज्यादा से ज्यादा कम समय में ज्यादा से ज्यादा चीजों को आप क्या कर सकते हो, डिस्कस कर सकते हो, पॉइंट को बता सकते हो, है ना। तो ये सारे चीजें हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे। यही होती है pedagogy. Teaching, writing and grammar पर फोकस करेंगे, सारे चीजें, ट्रांसलेशन मेथड को फोकस करेंगे। मदर टंग को हम कोई भी चीजों को एनालाइज करते हैं फिर उसको मदर टंग में सोचते हैं और फिर उससे हम लोग कन्वर्ट करते हैं सेकेंड लैंग्वेज में। तो यही था Pedagogy. आप मेरे वीडियो को पॉज करके आप क्या कर सकते हो, नोट्स बना सकते हो। It's a very important for B.Ed student specially, okay. तो आप ये देख लेना कि what is the pedagogy, pedagogy क्या होती है एंड इंट्रोडक्शन मैंने ये ब्रीफ। नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए have a good day, bye bye.